दिन दहाड़े तड़के सुबह एक युवक की गोली मारने से क्षेत्र में फैल गई सनसनी। जी हाँ, नमस्कार, मैं हूं विवेक डोगरा, आप देख रहे हैं prime 18news। ये मामला हम आपको बता दें यूपी के गाजियाबाद के मुरादनगर कस्बे में दुकानदार को सुबह तड़के गोली लगने से इलाके में सनसनी फैल गई। आपको बता दें कि आखिर अपराधियों में पुलिस का खौफ कहां गया, एक बड़ा सवाल है। मुरादनगर के सहबिस्वा में सुबह करीब 6 बजे दुकानदार सरफराज उर्फ टिंकू पर तीन लोगों ने उस समय हमला कर दिया जब वह गोबर डालने प्लॉट पर जा रहा था। बताया जा रहा है कि कुछ टाइम पहले लॉकडाउन में दो परिवार में आपसी विवाद हुआ था, जिसको लेकर आज सुबह 6 बजे करीब सरफराज उर्फ टिंकू नामक व्यक्ति को चार आरोपी शाह आलम, फरहीन पुत्री शाह आलम, अरशद उर्फ छोटू पुत्र रियाजुद्दीन, जुबेर पुत्र यासीन गोली मारकर फरार हो गए। जिसके बाद घायल टिंकू को दिल्ली सफदरजंग अस्पताल में एडमिट कराया गया है। वही बताया जा रहा है कि इस वारदात को देखकर लगता है कि पुलिस का खौफ अपराधियों में नहीं रहा और वहीं टिंकू की हालत काफी गंभीर भी बताई जा रही है। देखिए हमारी एक खास रिपोर्ट।
गाजियाबाद के मुरादनगर कस्बे में दुकानदार को सुबह तड़के गोली लगने से इलाके में हड़कंप मच गया। आपको बता दें कि मुरादनगर के सहबिस्वा में सुबह करीब 6 बजे दुकानदार सरफराज उर्फ टिंकू पर तीन लोगों ने उस समय हमला करा जब वह गोबर डालने प्लॉट पर जा रहा था। बताया जा रहा है कि कुछ टाइम पहले लॉकडाउन में दो परिवारों में आपसी विवाद हुआ, जिसको लेकर सुबह 6 बजे करीब सरफराज उर्फ टिंकू नामक व्यक्ति को चार आरोपी शाह आलम, फरहीन पुत्री शाह आलम, अरशद उर्फ छोटू पुत्र रियाजुद्दीन, जुबैर पुत्र यासीन गोली मारकर फरार हो गए। जिसके बाद घायल टिंकू को दिल्ली सफदरजंग अस्पताल में एडमिट कराया गया, जहां उसकी हालत को गंभीर बताया जा रहा है। इस वारदात को देखकर ऐसा लगता है कि आरोपियों के दिल में पुलिस का कोई खौफ नहीं रहा। गाजियाबाद से अबशार उलहक की रिपोर्ट, prime 18news।
पूरा मामला क्या था, क्या हुआ?
पूरा मामला यह था जी, अब से लॉकडाउन पहले लॉकडाउन में बच्चों बच्चों की लड़ाई हुई थी आपस में। पुलिस ने दोनों तरफ से तहरीर लेके इन्हें जेल में एक सौ इक्यावन में इनका चालान कर दिया। उसके बाद तो कोई भी ऐसी बात नहीं थी कि वो
अ, जी जो मृतक है उससे आपका क्या रिलेशन?
मेरा सगा भतीजा जी।
आपका सगा भतीजा है।
जी।
ये जो सुबह वारदात हुई है किस टाइम में?
वारदात तो ये जी, ये साढ़े पाँच बजे।
साढ़े पाँच बजे।
जी, गोबर डोरा था।
अच्छा,
गोबर डोरा, दो लड़के आए, कहने लगे जी वो कैसे टिंकू भैया, उन्हें गोबर डाल रहा हूँ। वो उससे बातों में लगा रहा, पीछे से एक ने पिस्टल की गोली मारी।
कहाँ कहाँ लगी है गोली?
एक गोली दिमाग में बस रही है, एक कंधा छू के गई है, एक पैर छू के गई है।
तो अब कहाँ लेकर गए हैं उनको?
उसे पहले सौदा में लेके अब दिल्ली है।
तो ये तीनों लोग जो हैं ये पहले से ही जानते थे एक दूसरे को?
ये बराबर में घर है, ये घर सामने है, दो ये हैं।
दो ही हैं।
हाँ,
तो इन लोगों का अब यही है या फरार हो
फरार है पुलिस के, पुलिस इनके चक्कर में है। एक लड़की साथ थी उनके जवान,
एक लड़की। तो अभी उसकी कंडीशन कैसी है लड़की?
उसकी सीरियस हालत है जी, दिमाग में गोली फंसी हुई है जी।
दिमाग में गोली।